हेलो दोस्तों, तो आज का हमारा टॉपिक है buffer solution. आज हम पढ़ने वाले हैं buffer solution के बारे में, buffer solution क्या होते हैं और साथ ही देखेंगे इसके क्लासिफिकेशन को, ये कितने पार्ट्स में बांटा गया है। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिए क्योंकि ये buffer solution का जो आज मैं क्लासिफिकेशन देने वाला हूँ ये बहुत ही सिंपल वे में है, इससे आपको बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। buffer solution की यहाँ पे डेफिनेशन लिखी है। Buffer solution are those solution that resist change in pH of solution when small amount of acid or base is added. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि buffer solution वो सोल्यूशन होते हैं जो किसी भी सोल्यूशन का पीएच चेंज होने से रोकते हैं। मतलब जैसे कि हमारे पास सपोज करिए ये एक बीकर है, इसमें कुछ सोल्यूशन है। अब इस सोल्यूशन में अगर आप एसिड मिलाएंगे तो जाहिर सी बात है इसका पीएच कम हो जाएगा, और अगर बेस मिलाएंगे तो इसका पीएच बढ़ जाएगा। पर अगर इस सॉल्यूशन में हम थोड़ा सा buffer solution ऐड कर दें, मतलब अगर ये सॉल्यूशन में अगर हम थोड़ा सा buffer solution ऐड कर दें तो इसका पीएच बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। स्मॉल अमाउंट ऑफ एसिड और बेस डालने में पीएच चेंज नहीं होगा। तो ये होता है हमारा buffer solution, ये इसकी मेन प्रॉपर्टी होती है। देखते हैं इसके क्लासिफिकेशन को। तो हमारा buffer solution जो होता है वो दो टाइप्स का होता है। ये buffer solution है, ये दो टाइप का है। पहला है हमारा acidic buffer और सेकंड जो है वो है हमारा Basic buffer. अब ये दोनों ही जो हैं acidic buffer, ये दो चीज़ों से मिलके बने होते हैं, दो दो चीज कंपोनेंट होते हैं इनके। अब इसका पहला कंपोनेंट है वो होता है एसिड और सेकंड कंपोनेंट है वो होता है सॉल्ट। और जो Basic buffers होते हैं इसमें जो इनका पहला कंपोनेंट होता है वो होता है बेस और जो सेकंड कंपोनेंट होता है वो होता है सॉल्ट। Acidic buffer में जो एसिड होता है ये वीक एसिड होता है और Basic buffer में जो बेस होता है ये वीक बेस होता है। तो ये तो थी बात इनके कंपोनेंट्स की। अब सॉल्ट का देखिए, सॉल्ट होता है वो भी दो कंपोनेंट से मिलके बना होता है। ये तो आप जानते ही हैं, जब एसिड और बेस की रिएक्शन करवाई जाती है तो सॉल्ट और वाटर मिलता है। तो उसी के अकॉर्डिंग ये हमारा दो चीज़ों से मिलके बना होता है। एक आया एसिड, दूसरा आया बेस। यहाँ पे भी सॉल्ट में एक आया एसिड हमारा, दूसरा आया बेस। अब ये एसिड कौन सा है? ये एसिड वीक एसिड है, सेम यही वाला एसिड यहाँ पे इस्तेमाल होगा। और बेस कौन सा होगा? Strong base.
ऐसे ही यहाँ पे अब एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब Acidic buffer बनेगा तो हम वीक एसिड लेके चलेंगे और जब हम Basic buffer बनाएंगे तो हम वीक बेस लेके चलेंगे। तो यहाँ पे हमारा वे वीक बेस हो जाएगा, सेम ये वाला, और एसिड जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा। ठीक है, अब आपने देखा Acidic buffer में पहले हम वीक एसिड और सॉल्ट लेंगे। सॉल्ट हमारा कौन सा होगा, जो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बना होगा। Basic buffer में वीक बेस होगा और सॉल्ट होगा। सॉल्ट किससे मिलके बना होगा, एसिडिक, जो हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड है और वीक बेस से। अब ये सॉल्ट का एक एग्जांपल देख लीजिए। सॉल्ट हमारा देखिए एक एसिड, वीक एसिड है तो एक वीक एसिड यहाँ पे ले लीजिए, एसिटिक एसिड सपोज करिए। एसिटिक एसिड एक वीक एसिड होता है और इसकी हम रिएक्शन करवा देते हैं एक स्ट्रॉन्ग बेस से, सपोज करिए NaOH। अब आपने पढ़ा है जब हम एसिड और बेस की रिएक्शन करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, हमें सॉल्ट और वाटर मिलता है। हमने पहले तो निकाल दिया वाटर, अब ये हमारा वाटर निकल गया, फिर हमें जो मिलेगा वो होगा सौ, इसका सॉल्ट। सॉल्ट आया हमारा C S three C double O N A. तो ये तो हमें मिल गया इस रिएक्शन से सॉल्ट, जो हमने ये एसिड बेस की रिएक्शन करवा के बनाया है। तो हमने एसिड, वीक एसिड कौन सा लिया था, C S three C double O H. तो यहाँ पे लिख लीजिए C S three C double O H plus हमें जो सॉल्ट मिला है, क्योंकि एसिड, Acidic buffer हैं वो वीक एसिड और सॉल्ट से मिलके बने होते हैं, C S three C O O N A. ये जो हमने बनाया है ये है हमारा Acidic buffer, मतलब कि ये, वीक एसिड और सॉल्ट्स, वीक एसिड और वीक एसिड के सॉल्ट से मिलके जो buffer बने हुए होते हैं वो Acidic buffer कहलाते हैं। अब यहीं पे देखिए इसका एक एग्जांपल लेते हैं। ये Basic buffer में हमने वीक बेस लिया है। वीक बेस एक सपोज करिए हमारे पास है N H four O H, ammonium hydroxide. हमने वीक बेस तो ले लिया है, अब हमें ज़रूरत है सॉल्ट की। अब इसका सॉल्ट कैसे बनाएंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड मतलब एच सी एल ले लीजिए सपोज, और वीक बेस यही हमें सेम यही लेना है एन एच फोर ओ एच। अब यहाँ से रिएक्शन करवाने के बाद वाटर तो निकल जाएगा, अब बचा क्या, एन एच फोर सी एल। तो यहाँ पे हमने ले लिया एन एच फोर सी एल। अब ये हो गया हमारा Basic buffer. तो हमने क्या देखा है आज, हमने सबसे पहले डेफिनेशन देखी, दोबारा इसका क्लासिफिकेशन देखा। क्लासिफिकेशन को एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। हमारे buffer दो टाइप के होते हैं, acidic buffer, basic buffer. Acidic buffer फिर से दो कंपोनेंट से मिलके बने हुए होते हैं, वीक एसिड और सॉल्ट। वीक एसिड और वीक एसिड का सॉल्ट, वीक एसिड का सॉल्ट हमारे दो कंपोनेंट से होता है, जो हमारा वीक एसिड है जिसका हमें सॉल्ट बनाना है, और दूसरा स्ट्रॉन्ग बेस। स्ट्रॉन्ग बेस कोई भी आप ले लीजिए। फिर जो यहाँ से हमें सॉल्ट मिलेगा, इन दोनों का सोल्यूशन हमारा Acidic buffer कहलाएगा।
हाँ, दूसरी बात है हमारे Basic buffer की। Basic buffer वीक बेस और सॉल्ट से मिलके बने होते हैं। वीक बेस और इसके सॉल्ट का सोल्यूशन Basic buffer कहलाता है। सिंपल सी बात। आज हमने ये दोनों चीज़ों को कवर किया है। अगली आने वाली वीडियो में हम लोग कवर करेंगे buffer इक्वेशन, buffer एक्शन, कुछ और टॉपिक्स के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बने रहिए हमारे। तो मिलते हैं किसी और एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।